ये है Scorpio N का सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट। इससे ऊपर में आता है एक Z8L। ये जो वेरिएंट है Z8 variant है, गुड़गांव हरियाणा में जो मैंने इस गाड़ी को परचेज किया है तेईस लाख अस्सी हज़ार रुपये में परचेज किया है। और तेईस लाख अस्सी हज़ार में इस गाड़ी के अंदर में बाईस हज़ार की एक्सेसरीज भी लगा रखी है, जो कि Mahindra के शोरूम से ही मैंने ली थी। अब सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट क्यों है, अब इससे ऊपर सबसे पहले बताता हूँ। जो Z8L variant आता है उसके अंदर में एक्स्ट्रा क्या मिलता है। फ्रंट में camera, parking sensor, power seat, driver drone detection और 12 स्पीकर का अरेंजमेंट जो है Z8L में एक्स्ट्रा मिलता है। अब इस चीज़ के आपको दो एक लाख रुपए लगभग इतने ही हैं, वो आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ते हैं। तो मुझे भाई वो स्पेंड करने वर्थ नहीं लगे। सिर्फ यही इसके अंदर में डिफरेंस है और बाकी सब कुछ इस गाड़ी के अंदर में आप लोगों को मिल जाता है। इसकी की में ना लॉक अनलॉक और इसकी टेल गेट को ओपन करने के लिए स्विच मिलता है। जैसे मैं इसकी की को अनलॉक वाले बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखूंगा ना, तो इसकी जो विंडोज़ हैं रोल डाउन कर जाएगी और जो गाड़ी की सनरूफ है वो भी ओपन हो जाती है। और जो ब्लोवर्स हैं इसके, ये देखो ब्लोवर्स भी चल जाते हैं। तो इस गाड़ी का जो एक ये फीचर है ना, एक ही आपको इसकी की में भी मिल जाता है। ऊपर से इस गाड़ी के अंदर में एड्रनॉक्स भी मिल जाता है, जिससे कि क्या है अपनी गाड़ी को कहीं भी, इस गाड़ी के अंदर सिग्नल लानी चाहिए, आपके फ़ोन के अंदर सिग्नल लानी चाहिए, कहीं भी बैठे हो, कहीं भी बैठे बैठे अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर लो, गाड़ी की हेडलाइट जला लो, गाड़ी को अनलॉक कर लो। एक ये फीचर भी जो गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। बाकी जो इस गाड़ी की हेडलाइट है ये आपको प्रोजेक्टर मिलती है एलईडी में, और जो इसका हाई बीम है वो प्योरली एलईडी काम करता है रिफ्लेक्टर बेस में। डीआरएल्स यहाँ नीचे की तरफ में मिल जाते हैं जो कि यहाँ पे ग्लो करते हैं, और इंडिकेटर क्या है गाड़ी के सीक्वेंशियल वाले मिलते हैं। और जो गाड़ी की फॉग लाइट है वो भी आपको प्रोजेक्टर एलईडी वाली मिल जाती है। इस Z8 variant में आप लोगों को कोई फ्रंट में पार्किंग सेंसर या फिर कैमरे नहीं मिलते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में भाई गाड़ी बहुत बढ़िया है और लुक के मामले में भी गाड़ी बहुत ज़्यादा बढ़िया है। फ्रंट साइड बैक कहीं से भी देख लो भाई, मेरे को गाड़ी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। लोग बाग इसको वैगनार से भाई बहुत कंपेयर किया था, पर भाई मुझे बिल्कुल भी नहीं लगी, क्योंकि वोल्वो की लाइट भी तो ऐसी आती है, भाई वोल्वो से कंपेयर कर लो, जरूरी है इस गाड़ी को नीचे वाली गाड़ी से कंपेयर करना। इस गाड़ी के अंदर में आपको चारों डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और मेरी किस्मत बढ़िया थी कि मेरे को अपोलो के टायर इसके अंदर मिल गए। बाकी एमआरएफ के टायर भी जो है गाड़ी के अंदर में आपको मिल जाएंगे। बेसिक Z8L भी लोगे ना तो वहाँ पे भी कई गाड़ियों में आपको एमआरएफ के टायर भी मिल जाते हैं। और जो टायर सेक्शन यहाँ पे दिया गया है दो सौ पचपन साठ आर अट्ठारह इंच का मिलता है। जो ये अपोलो के एप्टेरा एच टी टू वाली सीरीज है ना, वो बड़ी साइलेंट है, रोड पे बिल्कुल नहीं पता चलता है। फुट स्टेप्स भी दे रखे हैं, O R V M electrically adjustable, retractable दोनों फंक्शन के साथ मिल जाते हैं। विंडो के नीचे पूरी एंड तक में क्रोम लाइनिंग मिल जाती है, डोर हैंडल्स पे भी क्या है क्रोम मिल जाता है। और ड्राइवर पैसेंजर दोनों साइड में क्या है रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाएंगे गाड़ी को लॉक एंड अनलॉक करने के लिए। जो इसके सनवाइजर है ये मैंने एक्सेसरीज में लगवा रखे हैं, लगभग चार एक हज़ार रुपये के लगे थे इसके सनवाइज़र। और जो स्कफ प्लेट है ये भी भाई मैंने इसकी एक्सेसरीज में लगवा रखे हैं, और जो मैट है ये भी भाई मैंने इसके एक्सेसरीज में लगवा रखे हैं। और जो स्कफ प्लेट है ना यार, ये स्क्रैच बड़ी जल्दी पड़ रही है, ये पता नहीं इसके नीचे वाला टच हो रहा है, क्योंकि पैर तो मेरे इतने इसके ऊपर ना टच नहीं हुए हैं, तो शायद ये नीचे वाला ही टच होने लग रहा है।
पीछे की तरफ में डिफॉगर, वाइपर दोनों चीज़ें आप लोग को मिल जाती हैं। और जो ये रिक्वेस्ट सेंसर दिया हुआ ना पीछे वाला, ये सिर्फ पीछे वाला डोर का ही काम करता है। जिसमें गाड़ी को लॉक करूंगा ना और यहाँ अनलॉक करूंगा तो ये सिर्फ पीछे वाले डोर को ही खोलेगा, ऐसे नहीं है कि मेरी पूरी गाड़ी ही अनलॉक हो जाएगी। टेल लैंप एलईडी की दी गई है, बैक कैमरा गाड़ी के अंदर मिल जाता है, जिसकी कैमरा क्वालिटी से भाई मैं इतना सेटिस्फाइड नहीं हूँ, क्योंकि आजकल के ज़माने में इतनी बढ़िया बढ़िया कैमरा क्वालिटी आ रही है। वैसे उन कैमरा क्वालिटी से ना आप वो फोटो भी खींच सकते हो। और जो आप ये देख रहे हो ना पीछे वाला गार्ड, ये भी इसके अंदर में एक्सेसरीज में लगा हुआ है। स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट यहाँ नीचे की तरफ में आप लोगों को मिल जाती है और यहाँ पे ऊपर की तरफ में high mount stop lamp, spoiler, shark fin का एंटीना मिल जाता है। सत्तावन लीटर की गाड़ी के अंदर में फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है, जिससे ये क्लेम करती है, मतलब क्लेम तो क्या है, मैंने इस गाड़ी से टेस्ट किया था ना, जैसे भीड़ भाड़ वाले प्लेन रास्ते में टेस्ट किया ना, तो इसने दी थी साढ़े बारह की माइलेज। और जब इस गाड़ी के अंदर में हम सात जने बैठ गए थे पहाड़ों में, तब दी इस गाड़ी ने लगभग साढ़े तेरह या चौदह की माइलेज। तो वो टेस्ट भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हो। यहाँ से डलेगा इसके अंदर में डेफ, ये दस हज़ार किलोमीटर पे रिफिल कराना पड़ता है। बाकी आप गाड़ी को किस हिसाब से चलाते हो, कहाँ चलाते हो, ज़्यादा भगाओगे तगाओगे तो जो आपका डेफ है ये बहुत ज़्यादा जल्दी कंज्यूम हो जाएगा। पीछे वाली सीट क्या है, इसके अंदर में बेंच टाइप वाली मिलती है। इस सीट को अगर आप डाउन करना चाहते हो ना, तो ये यहाँ से करके और कहाँ गया ये वाले, यूँ करके उठ जाएगी, फिर आपका बेहतरीन वाला बूट स्पेस हो जाएगा। पर ये सीट ना आप दो पेज के सहारे ही रुकी हुई, दो तीन पेज के सहारे, देखो एक ये, एक ये और इस साइड में एक ये, एक ये। तो आप टूरिंग पर कहीं जाते हो तो इसको खोल के अपने घर रख देना। सारी टूल किट्स वगैरह यहाँ पे दी गई है। और जो ये वाला एरिया है ये इसके स्पेयर व्हील के एक्सेस के लिए दे रखा है। यहाँ सिर्फ पीछे की तरफ में ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाएगा। सबवूफर जो आएगा इसके जेड एट एल वेरिएंट में आएगा। इसके थर्ड रो में ना कोई आपको एयर के वेंट्स नहीं मिलते हैं, ये इस गाड़ी का सबसे बड़ा नेगेटिव मुझे अभी तक में लगा है। और ये पीछे वाला डोर हैंडल पता नहीं क्यों दे रखा है, ये किस काम का है। साइड में जंप टाइप सीट होती तो, तो भाई इसका कुछ सेंस बनता कि यहाँ भाई पीछे से खोल के निकल सकते हैं। अब इंटीरियर्स में दिखाता हूँ कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं। जो इसकी ड्राइवर वाली सीट है ना, ये आपको इलेक्ट्रिकल वाली नहीं मिलती है, ये मैनुअल वाली मिलती है, चाहे आगे पीछे कहीं भी हो। और ये दे रखा है बेसिकली इसके लंबार सपोर्ट के लिए। लेदर अपहोल्स्ट्री की सीट कवर है, बड़ी कंफर्टेबल है और इन सीटों का कंफर्ट भी ना बहुत बढ़िया से मिल जाता है। यहाँ पे चारों पावर विंडो की स्विचेज हैं, ओ आर बी एम कंट्रोल है, यहाँ पे लेदर है, बाकी और हर एक जगह पे हार्ड प्लास्टिक मिलता है। छः स्पीकर का अरेंजमेंट है गाड़ी के अंदर में, चार तो स्पीकर है और दो ट्वीटर्स की प्लेसमेंट है। बोतल कैरी करने के लिए होल्डर मिल जाते हैं। प्लेसमेंट के अंदर ना कोई भी दिक्कत नहीं मिलती है। ये स्कफ प्लेट इल्यूमिनेटेड वाली है जो कि मैंने इसके अंदर में एक्सेसरीज में लगवा रखी है। इस साइड में इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच दिया हुआ है, लाइट लेवलिंग के लिए यहाँ पे कंट्रोल मिल जाता है। एक और गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ पहले।
ये देखो जो इस गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील है ना, ये भाई फ्लैट बॉटम मिलता है लेदर रैप में, और सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट इसके अंदर में आती है, टेलीस्कोपिक यानी आप इसको रीच नहीं कर पाओगे। म्यूजिक सिस्टम के इसके ऊपर में कंट्रोल मिल जाते हैं, क्रूज कंट्रोल यहाँ पे मिल जाता है, ऑटो हेडलैम्प भी आ जाती हैं, ऑटो वाइपर भी आ जाते हैं, और बीच में मिल जाती है आपको सात इंच की डिस्प्ले, जिसको आप कंट्रोल करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो। टी पी एम एस भाई इसके अंदर मिल जाता है, डिजिटल स्पीड भी है, आप फ्यूल मतलब एवरेज भी देख सकते हो कि कितनी आपकी गाड़ी दी, और ये ड्राइव इन्फॉर्मेशन है, और नेविगेशन, नेविगेशन जो इसका खुद का मैपल वाला है ना वो यहाँ पे चलता है, गूगल मैप वाला इसके अंदर में नेविगेशन नहीं चलता है। तो मैंने तो अभी तक में इसके अंदर में यूज़ नहीं किया है। जैसे जेड एट एल आता है ना, उसके ऊपर में क्या है यहाँ पे कवर अप आएगा, पर जेड एट में सिंपल ही आता है। आठ इंच की टच स्क्रीन डिस्प्ले है। अब भाई Android Auto Apple car play इसके अंदर में आ चुका है, बट इतनी टॉप नॉच क्वालिटी की तरह नहीं चलता है। ड्यूअल जोन यहाँ पे क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। हवा को मंदी तेज करने पर क्या है, यहाँ ऊपर स्क्रीन में ही जो है ये शो करता है, और टेम्परेचर को डाउन करूंगा तो ऊपर ही ये शो करेगा। ड्राइव मोड दे रखा है, जिप जैप जूम है। गाड़ी जैसे स्टार्ट करते हैं ना तो ये जैप मोड में स्टार्ट होती है, तो ये इसको बार बार ना मुझे जिप मोड में लगाना पड़ता है, क्योंकि भाई मेरे को माइलेज चाहिए होती है गाड़ी से। और ये हिल डिसेंट के लिए दे रखा है, ट्रैक्शन कंट्रोल है, आइडल इंजन ऑन ऑफ का ये बटन दे रखा है, और हैजार्ड लैंप के लिए और एस ओ एस के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। वायरलेस चार्जिंग नहीं आती है। गियर नॉब देखने में भाई लेदर आपको मिलता है, बड़ा बढ़िया से, और गियर शिफ्टिंग बड़ी बढ़िया है। यहाँ पे दो ग्लास होल्डर मिल जाएंगे, आर्म रेस्ट लेदर वाले, स्पेसिंग भी है बिल्कुल ठीक से मिल जाती है। सेंटर में क्या है, इस गाड़ी के अंदर में लेदर का पूरा यूज़ किया गया है। इल्यूमिनेटेड ग्लव बॉक्स है, पर साइज बड़ा छोटा है और एक कूलिंग फंक्शन के साथ में आ जाता है। I R V M manual के दिए गए हैं। सनरूफ भाई बिल्कुल बढ़िया है, ओपनिंग भी है बिल्कुल बढ़िया से मिल जाती है, और वन टच फंक्शन के साथ में ये मिल जाती है। जब तक मैंने गाड़ी नहीं ली थी ना तब तक तो बड़ा अच्छा होता भाई सनरूफ का। अब जब मेरे पास गाड़ी आ गई ना, मैं इसको खोल के भी नहीं जा रहा था कुछ, मतलब यूँ है जब तक चीज़ नहीं होती तब तक ही उस चीज़ का चाव रहता है। और यहाँ पे आपको क्या है, सनग्लास होल्डर भी मिल जाता है। इसके लिए मैं इसके अंदर भी ना वो कुशनिंग से दे रखे हैं, तो आपको ये सनग्लास रखोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। पैसेंजर साइड सनवाइजर में मिरर और लैंप दोनों चीज़ें मिल जाती हैं, और ड्राइवर साइड सनवाइजर में सिर्फ टिकट होल्डर ही मिलता है। यहाँ पे दे रखे हैं दो यूएसबी के लिए, एक तो आपका म्यूजिक सिस्टम वाला और एक चार्जिंग के लिए। बाकी सी टाइप या फिर 12 वोल्ट का सॉकेट ना इस गाड़ी की फर्स्ट रो में नहीं दे रखा है, तो वो चीज़ भाई मुझे इसकी बड़ी बेकार सी लगी। एटलीस्ट 12 वोल्ट का सॉकेट फर्स्ट रो में या सेकंड रो में देना चाहिए था। जो इसकी सेकंड रो की सीट है ना, ये आगे पीछे नहीं होती है, सिर्फ इनका रेक्लाइनिंग एंगल ही आप एडजस्ट कर सकते हो, पर रेक्लाइनिंग एंगल यूँ है बिल्कुल बढ़िया से हो जाता है। दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं, और सेंटर में आर्म रेस्ट मिल जाता है जो कि दो ग्लास होल्डर के साथ में आता है। जो कैबिन लैंप है आगे की तरफ में भी दे रखा है और यहाँ सेंटर में दे रखा है, और पीछे वाली रो के लिए क्या है, यहाँ पीछे की तरफ में भी कैबिन लैंप मिल जाता है।
फ्लोर थोड़ा सा उठा हुआ है, पर तीन जने गाड़ी के अंदर में बिल्कुल कंफर्टेबली बैठ के जा सकते हैं। सेकंड रो का एयर का वेंट यहाँ सेंटर में दे रखा है, जिसकी फ्लो बड़ी तगड़ी है। एक पे भी चलेगा ना तो सीधी मुंह पे हवा मारते, कोई दिक्कत नहीं है। और एक सी टाइप का सॉकेट ये दे रखा है। जो आगे वाला यूएसबी का सॉकेट है उससे ज़्यादा जल्दी इस पीछे वाले सी टाइप के सॉकेट से जो है आपकी जैसे फ़ोन वोन चार्ज करोगे ना तो वो होती है। एक्सेसरीज में क्या है, या पीछे की तरफ में कोई स्कफ प्लेट नहीं मिलती है, सिर्फ आगे वाले जो डोर्स है ना वहीं पे सिर्फ स्कफ प्लेट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे भी लेदर मिल जाएगा और स्पीकर मिल जाएंगे। आगे स्पीकर की जो आवाज़ आती है वो बड़ी मस्त आती है कंपेरेटिवली इसके सेकंड रो में। अब दिखाता हूँ भाई इसका इंजन, 2.2 लीटर का डीजल इंजन जो कि एक सौ बहत्तर बी एच पी और 370 एन एम का टॉर्क निकालता है। माइलेज की तो मैंने बताई दी। अब जैसे इस गाड़ी का हुड ओपन करते हैं ना तो जो इसके हैजार्ड लैंप है थोड़ी देर के लिए तो ऑन हो जाते हैं, पर ज़्यादा देर तक खुले रहेगा नहीं तो इसके हैजार्ड लैंप भी जो है बंद हो जाते हैं। इसका Ownership का Experience मैंने बना रखा है कि 1500-1600 किलोमीटर चलाने के बाद में पहाड़ों मैंने चला ली, ऑफ रोड मैंने चला ली, तो कैसी है चलने में, तो वो भी आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। बाकी माइलेज टेस्ट मैंने इसके 2-3 कर रखे हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। हुड के अंदर काफ़ी वजन है, बट यहाँ पे ना कोई वो नहीं दे रखा हाइड्रोलिक्स, तो एटलीस्ट इसके अंदर में हाइड्रोलिक्स देने चाहिए थे। तो गाइस ठीक है, ये सब कुछ था आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद आने पर लाइक करना, चैनल में तो सब्सक्राइब करना। Bye bye.